Hello students, welcome to Global Online, this is Ankhita Sood, so Himachal Pradesh State Eligibility Test Paper 1 में आज हम Teaching Aptitude का एक interesting topic discuss करेंगे, जिसका नाम है Teaching Support System. अब देखो, as a teacher, आप लोगों को भी तो किसी चीज की help चाहिए होती है, जैसे students को अच्छे तरीके से पढ़ाने के लिए, आपके सामने whiteboard, blackboard होना चाहिए, आपके पास एक book या अपने notes होंगे, तो आप और अच्छे से पढ़ा पाऊगे, तो वैसे ही, इस session में हम देखें है, जो कि आपके पास होना compulsory है, और कैसे उसको इस्तेमाल किस condition में किया जा सकता है, तो ये सारी conditions को हम इस वीडियो में बहुत interesting way में discuss करेंगे, और इसमें से 100% surety तो नहीं दे रही हूँ, लेकिन फिर भी हो सकता है कि एक आदा question पूछा जा सके, ठीके, इस exam को qualify करने के ल के लिए complete course हमने launch किया है, जसमें full syllabus video lectures हम आपको देंगे, Hindi English, Donor Languages में course available है, examination से पहले आपका पूरा syllabus कवर करवाने की, मैं आज आपको 100% surety तेती हूँ, full syllabus notes, full syllabus mock test आपको मिल जाएंगे, जिसमें से ask test questions, exam में पूछे जा सकते हैं, ये video lectures में भी पहले आपके theory concepts clear करवाई जाएंगे, जो कि बहुत easy language में होंगे, tricks के साथ आपको याद करवाई जाएंगी, चीजें साथ ही, weekend पे आपके लिए mock test और MCQ series भी लाए जाएंगी, ताकि जब पूरा week आपने पढ़ा है, उससे बहुत अच्छे से आपकी revision हो जाए, 2000 plus MCQ question bank में हम आपको देते हैं, previous year questions, most repeated questions और explanation के साथ याँ पर सारे questions आपको मिल जाएंगे, and इसमें से भी as it is questions exam में पूछे जाते हैं, so इसके लिए आपको सिरफ एकी बार फीज देनी है, 2000 रुपे जब तक आपका exam qualify नहीं हो जाता, तब तक आप इसका फायदा उठा सकते हो, free videos के access के लिए global online app को download कीजे, store section पर search bar में आपको course का नाम लिखना है, इस course के अच्छे से आप लोग overview को जरूर पढ़िएगा, इसकी duration 6 months है, content पर click करने के बाद आपके सामने मेरे separate sessions आजाएंगे, इसमें अभी 150 से जादा sessions आपको मिलते हैं, and मैं आपको surety देती हूँ कि in lectures के अलावा, आपको कुछ भी क Hindi and English, दोनों languages में unit wise folders हैं, जहां पर आपको theory lectures अलग है, MCQ sessions आपको अलग मिल जाएंगे, mock test है और evaluation test है, जो की exam को qualify करने के लिए काफी है, तो students जल्दी से आप given numbers पर contact करके हमारी team से इस course की पूरी जानकारी ले सकते हो, and जल्दी से इस course को join भी कर सकते हैं, जल्दी से इस course क तीन टाइपस हम discuss करेंगे, traditional, modern and ICT, तो बढ़ते हैं अब अपने main content page इस पे की हम देखने वाले हैं सबसे पहले कि teaching support system exactly होता क्या है, so in the realm of the teaching learning process, there is a system that teaches, trains, coaches, guides and instructs teachers on how to maximize academic achievement of students, अब देखो इसके नाम से पता चल रहा है teaching support system, यानि कि अब जैसे मैं एक teacher हूँ, मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, यानि कि कौन सा process चल रहा है, यहाँ पर teaching process चल रहा है, तो मेरी teaching को support करने के लिए कौन कौन से systems, कौन कौन सी चीज़े मुझे help कर रही है, वो सारी क सारी चीज़े आएंगी आज की इस lecture में, तो generally अगर हम लोग offline classes की बात करें, offline classes में teaching support systems क्या होते हैं, offline classes में होते हैं, जैसे की chalk होता है, duster होता है, students को बैठने के लिए benches होते हैं, classroom होता है, online classes की बात करें, जैसे अभी आप ये class देख रहे हो, इसमें teaching support system क्या है, जैसे मे मेरे पास एक अच्छा internet connection है, मेरे पास pen tab है, ये सारी चीज़ें जो मुझे support कर रही है, teaching process को complete करने में, ये सारी की सारी चीज़ें आती है, teaching support system के अंदर, इससे क्या फाइदा होगा, इससे ये फाइदा होगा, कि जो students का achievement rate है, उनका जो success rate है, वो increase होगा, आप for example, यहाँ पर देखते हैं, कि अगर मालीच, हम offline classes की बात करते हैं, यहाँ पर हमारे पास कोई classroom भी नहीं है, हमारे पास chalk, book, duster, कुछ भी नहीं है, बस मेरे पास knowledge है, मेरे सामने students है, तो हम एक अच्छी teaching तो कर सकते हैं, लेकिन वो इतनी जादा effective, इतनी जादा effective teaching नहीं हो पाएगी, जितनी जादा यह teaching support system की help से हो सकती है, right, next यहाँ पर बोला गया है, this system of tools and resources is called a teaching support system, a teaching support system caters to the teachers with an ultimate goal to improve students achievement, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर मेरे teaching अच्छी होगी, मेरे पढ़ाने के तरीके के साथ-साथ, मेरे knowledge के साथ-साथ, मेरा internet connection, मेरा laptop, मेरा pen tab, यह भी एक अच्छी quality के होंगे, fast speed वाले होंगे, तो student की achievement में इनका भी बहुत-बड़ा role रहता है, ठीक है, इसको एक real life example के साथ, फिर से मैं बताती हूँ, जैसे हमारी live classes अगर होती है, तो माल लीजे कि मेरा internet connection बिलको slow है, मेरा laptop भी पीच-बीच में hang हो जाता है, तो क्य यह अच्छी teaching count करोगे, आप लोग नहीं करोगे, आप लोग एक बार class में आओगे, जादा से जादा मुझे दूसरा chance दे दोगे, लेकिन I know उसके बाद कोई भी नहीं आएगा, कि हाँ पर time waste होता है, अच्छी teaching नहीं होती है, तो यह सारी चीज़े इसलिए बहुत-जाद को help करते हैं कि वो कैसे अच्छे से पढ़ा सके, कैसे इन चीज़ों में वो, इन चीज़ों को use करके वो अपने teaching को और बहतरीन बना सकते हैं, अब यहाँ भी students, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि हमारे पास types होते हैं traditional method, modern method and ICT method, तो इसकी official definition जो की actual में exam में पूछी जाती है, उस पे जाने से पहले आपको पता होना चाहिए कि traditional education और modern education में क्या difference होता है, so traditional education system teacher centered होते हैं, यानि कि इसमें teacher ही major role play करता है, teacher आएंगे जो teacher का मन होगा वो topic पढ़ाएंगे, students से ना ही इसमें कोई feedback लिया जाता है, students का ही ना ही इसमें जादा कोई role होता है, यह मैं आपको detail में previous lectures में बता चुकी हूँ, लेकिन वहीं अगर हम modern education की बात करें, तो यह learner centered होता है, यानि कि इसमें student भी पूरा participate कर सकता है teachers के साथ, ठीक है अब जैसे मान लीजे teacher पढ़ा रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं फिर से teachers को पूछूँगी, मैं उनको ये भ पर अपना teaching style change करके देखिए, किसी और तरीके से पढ़ा करके देखिए, तो यह learner centered होता है, learners को students को ध्यान में रखते हुए teacher नहां पे काम करते हैं, इसके बाद आता है traditional method, यह होता है subject specific knowledge, यानि कि traditional education पुराने जमाने में कैसे पढ़ाया जाता था, जो syllabus होता है, बस बोला जाता था syllabus complete करो, आप लोगों ने exam देना है, पास हो जाओ, और that's it, लेकिन अब modern के अगर हम बात करें, तो यह subject specific and skill based knowledge होता है, आप लोगों को यह चीज सामने पता चल रही होगे, कि आज की समये पे nursery class सही, students को रटा मार कर ABCD नहीं सिखाया जाता, उनको सामने, alphabets, सामने रख करके बताई जाती है, रटे के basis पे, road learning यहाँ पे नहीं होती है, third है one way transfer of knowledge, teacher centered है, तो क्या होता था, teacher आएंगे classroom में, lecture देंगे, student सुनेंगे, that's it, यहाँ पे student का कोई feedback नहीं होता था, student को समझ आया, नहीं आया, वो पढ़ना चाहते हैं, नहीं पढ़ना चाहते स्टुडेंट्स को, कई स्टुडेंट्स होते हैं, जिसको उस topic पे already कुछ knowledge है, तो वो अपने views शेयर करेंगे, उनको कोई query है, या कोई extra knowledge वो चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ें multi-way transfer of knowledge, यानि कि modern education में काम करती हैं, passive and limited, yes, बिल्कुल passive and limited होता है, यह जादा interactive and engaging होता है, इ engagement students and teachers की जादा रहती है, theoretical यानि कि theory पढ़ते हैं, वही है कि इसमें rote learning पे focus किया जाता है and concept बताई जाते हैं, modern education में, practical करके चीज़ें बताई जाती हैं, जादा से जादा, तो यह basic सी चीज़ें थी, जो कि आपको पता होनी चाहिए, अब आते हैं, इनकी official definitions पे, जो कि examination point of view से important है, तो पहली traditional system की बात करेंगे, so traditional education जिसको की हम back to basics बोलते हैं, इसको conventional education बोलते हैं, इसको customary education बोलते हैं, right, traditional यानि कि पारंपरिक परणाली क्या चलती आ रही है, आप लोग जो भी ये video देख रहे हैं, आप लोग भी students जब आप school में होंगे, बहुत से students government schools में पढ़ होंगे, तो आप दोनों कोई पता होगा कि उस समय की teaching में, उस समय की learning में और आज की समय की learning में कितने difference है, तो इसलिए इसको back to basics बोला जाता है, उस समय major focus अपने textbooks, blackboard में पढ़ाया जाता था, बस teacher lecture देंगे, उनको मतलब होता था syllabus complete करवाने से, वो बोलते थे previous year questions करो, pass हो कि कुछ merits and demerits भी है, जो कि examination point of view से बहुत important है, तो सबसे पहले हम लोग merits की बात करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पे merits में बोला गया है, lecture remains one of the most effective teaching methods, when the group of learner is expectationally huge, यह मैंने आपको पहले भी बताया है, जब हमने learner centered और teacher centered methods की बात की थी, तो उसमें भी मैंने आपको बताया कि lecture method वैसे तो इतना successful नहीं माना जाता, लेकिन lecture method उस जगह पे अच्छा माना जाता है, जहां पे बहुत बड़ी audience है, मालीजे एक class में 150 students हैं, तो वहां पे teacher एक एक बच्चे को नहीं पढ़ा सकते, यहां पे practicals करवाना भी possible नहीं है, तो इस जगह पे lecture method best method माना जाता है, तो यह इसकी एक merit बताएगी है, नेस्ट है traditional teaching methods are easy to use given any group of learners, they are economic in terms of money as well as time, यानि कि एक एक बच्चे को अलग से पढ़ाने में time भी waste होता है, money भी waste होती तो यहां पे इसको advantage माना गया है, a teacher has a lot of authorities over how the content is delivered and the amount of creativity involved, so यहां पे इसमें बोला है teacher centered होता है, इसका मतलब यह है कि teacher बहुत ही जादा एक authority के साथ, अपनी responsibility मान के चीज़ों को लेते हैं, तो यह सारी इसमें merits बताएगी है, अब de-merits की बात करें, so there is less involvement of learners, yes, हिंदी में देख सकते हो, शिक्षार्थियों यानि कि students की भागीदारी कम होती है, there is less emphasis on the understanding of the concepts, यानि कि concepts को clearly यहां पे नहीं समझाया जाता था, weak learners suffer the most as they don't feel motivated, yes, this point is very very true, so जो weak learners होते थे, वो यहां पे चुपचा बैठे रहते थे, ना उनसे कोई feedback मांगा चाता था ना वो खुद से participate कर पाते थे, जो intelligent students है, वो फिर भ of learner is based on traditional teaching method can sometimes be faulty, yes, this statement is very important previous year question में as it is पूची गी थी और पूचा गया था कि यह true है या false है, तो इसमें बोला था कि जो learners को, जो students को evaluate किया जाता है, वो traditional teaching method के basis पे वो faulty होता है कहीं ना कहीं, इसका क्या मतलब है कि एक student है मान लीजिए, ठीक है, एक student math भी पढ़ता है, एक student science भी पढ़ता है, एक student drawing भी पढ़ता है, and वो music भी पढ़ता है, for example, right, अब एक teacher है, जो mathematics के teacher है, यह बोलेंगे, यह student तो 10 out of 100 लेकर के आता है math में, science वाले teacher बोलेंगे, 20 out of 100 लेकर के आता है, तो यह बोलेंगे, तो बिकार student है, यह कुछ नहीं कर सकता, इन teachers नहीं क्या किय सिर्फ यह दो subjects के basis पे ही, इस student को judge कर दिया, right, इस तरह से होते है, general चीज है यह बिलकुल, उसके बात वहाँ पे लेकिन यह student जो है, यह 100 out of 100 drawing में लेकर आया, 100 out of 100 music में लेकर आया, तो इसका क्या मतलब है, कि उन्होंने इसका यह वाला face देखा ही नहीं, हो सकता है, यह student में कुछ अच्छा कर जाए, तो इसलिए इस traditional teaching method में evaluation जो होता है, उसको faulty माना जाता है, there is less incentive among teachers for reflection, and यह जो evaluation वाला topic है, यह थोड़ा समय ने बताया, इसको आप लोग बिलकुल star mark कर लीजिए, बहुत important है, next video में इसको detail में हम देखेंगे, ठीक है, separate topic है, तो इसको के होते हैं बढ़ाने के, इसमें मैंने आपको बताया कि यह learner centered method होता है, इसमें learning, group discussion, brainstorming, peer assisted learning, यह सारी चीज़े involved होती है, है ना, यह सारी की सारी चीज़े हमने learner centered method and teacher centered method में discuss किया था, सो वहीं अब अगर हम बात करें modern teaching method की, सो इसमें हम कहीं न कहीं ICT का use भी करते हैं, सो अगर students आप लोग नए हो UGC net exam में, तो आपको पता होना चाहिए कि ICT क्या होता है, इसका मतलब होता है information and communication technology, simple language में बात करें, computer हो गया, internet हो गया, यह सारी चीज़ें का use भी हम modern method में कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर कुछ examples दिये हैं, computer, overhead projectors, videos, documentaries, whiteboards, etc, यह जो modern method है, जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ, यह भी हम modern method के अंदर इसको ले सकते हैं, right, internet based होती है चीज़ें यहाँ पर, modern teaching methods are student friendly as they require their active participation, so student friendly होता है, इसमें active participation चाहिए, अब जैसे मैं तो student ऐसे हैं, जिनके पास ना ही internet connection है, ना ही वो पढ़ने में interested है, तो अब हम आपको एक एको घर जाकर नहीं पढ़ा सकते हैं, तो इसमें students को खुद को participate करना है, खुद को उनको अच्छे से समझ होनी चाहिए, कि उनको क्या करना है, क्या नहीं, next is modern teaching methods highly dependent on information and communication technology, information and communication technology, जो मैं इसके बार discuss करने वाले हैं, इसके कुछ merits है, that learner-centered technique होती है, more content can be created in lesser time, modern teaching methods are fun and interactive way of learning, right, and there is more scope of using audio video, जैसे कि अभी है, documentaries है, YouTube videos आप देख रहे हो, हमारे online lectures आप देख रहे हो, MOOC है, इसका एक पार जो कि हमने previous lecture में discuss किया, educational games है, educational mobile applications, ये सारी की सारी चीज़ें इसी के अंदर आती है, ठीक है, इसके बाद इसके डी में आदर से आप देख सकते हो, इसमें क्या है, dynamic है, dynamic का मतलब होता है, changeable, ठीक है, यानि कि अधिक गती शील हो जाता है, ये teachers need to learn and relearn new skills, अब online learning में कुछ भी मैं आपको सिखा रही हो, तो मुझे हमें अपन इस सारे skills को activate रतना पड़ेगा, new skills हमेशा रखनी पड़ेंगी, there is too much reliance on technology which reduces the authority of the teacher, क्योंकि हम बहुत जादा internet और technology पर based होते हैं, जिस वज़ा से teachers जो है, अपने अधिकार को कम समझने लग जाते हैं, huge investment, money, time, efforts, जैसे कि हम videos बना रहे हैं, बहुत efforts करने पड़ते हैं, पहले PPT बनानी पड़ती है, फिर videos record करो, उसको upload करो, उसकी settings करो, ठीक है, students के end पर भी ही है, उनको mobile चाहिए, internet connection चाहिए, तो ये सारी चीज़े, इसकी demerits भी है, merits भी हम इसको मान सकते हैं, कि इसका ये फ information and communication technology, information and communication technology होता है, ICT का मतलब, जिसमें की हम computer, memory, ये सारी कीज़ें, use करते हैं, to capture, process, store and communicate information, communicate information का मतलब होता है, एक जगह से, दूसरी जगह पे information को share करना, right, so ICT has proven to be vital from the form of teaching in today's scenario, आप सभी को पता है, कि आज के समय पे, ICT का use करके, especially Corona के बाद से ICT का use करके ही पढ़ाया जाता है, इसमें आता है सबसे ज़्यादा distance learning, video conferencing, projectors and mobile internet, ये सारी चीज़ें, so I hope students, आज की सारे concepts आपके clear हैं, कोई भी doubt है, कोई भी query है, आज की topics are related, या मेरे किसे भी previous topics are related, या फिर next आप चाते हो, कि मैं कौन से unit आपक topic में आपके लिए लेकर आऊ, इस तरह की कोई special request अगर आपकी है, तो जरूर मुझे comment कीजेगा, so thank you so much for watching this video and I wish you all the way